हेलो, चलिए देखते हैं TGT Max की question करेंगे, फ़ला देखते है question number कल जो class हमें छोड़ा था, उसके आंगे, ठीक है नहीं lecture number 6 है, तो question number 52 है हमारा, देखे क्या question number 52, if 10, 3, take equals to 1, then the value of, then the value of 8 sin theta, plus 5 cos theta, upon sin cubed theta, minus 2 cos cubed theta, plus 7 cos theta, देखे 10 theta equal to 1 है, मतलब theta equal to कितने degree ही होगा, 45 degree, और 45 डिगरी में sin और cos क्या होते हैं इक्वल होते हैं तो 8 sin theta और 5 cos theta बन जाएगा कितना 13 sin theta लिख लो या cos लिख लो अब यह sin cube है और यह 2 cos cube है तो sin or cos equal है तो यह कितना आ जाएगा minus sin cube theta plus 7 cos theta चलिए अब value रोग दीजे कुछ नहीं sin 5 पर 4 की 13 13 sin pi by 4 केतना होगा 1 by root 2 upon minus sin cube pi by 4 याने कि 1 by root 2 को whole cube और 7 into 1 by root 2 ठीक है अब दो इसको solve कर लिजे 13 by root 2 upon sin cube pi by 4 तो मैंस में 1 by 2 root 2 होएगा और plus 7 by root 2 तो 7 और 2 root 2 है 13 by root 2 और यहां पर कितना है 7 cos theta तो 7 by root 2 होएगा पर यहां पर sign क्यों नहीं तो 2 root 2 से 2 से लेंगे 14 14 मानस 1 प्लस 13 बाइट तो रूट 2 से 13 कैंसल रूट 2 रूट 2 कैंसल आंसर आ गया तो इसका आंसर कितना होगा चलिए अगला सवाल देखे अगला सवाल है इस 10 थीटा एक कोल स्टू 3 तो तो हमें बैल्यू पता करनी है 5 sin थीटा प्लस 4 cos थीटा डिवाइड़ वाइज साइन क्यूब थीटा प्लस 3 cos क्यूब थीटा प्लस 2 cos थीटा की हमें यह value find करनी है चलिए इसकी value find करके बताएए चलिए देखिए इसको solve करने का method जो है इसको solve करने की makeable trick बता रहा हूँ यह कोई official कोई rule नहीं है इस तही के question को solve करने का method आपको बता रहा हूँ देखो 10 थीटा की value 3 है तो sign में अगर आप cost कडिवाइड करोगे तो क्या आएगा 10 थीटा बन जाएगा तो solve कैसे होगा 5 multiplied by 3 3 plus कितना हो जाएगा 4 ओके अब साइन क्यूब थीटा है और 3 cost क्यूब थीटा है ओके तो इसका लिखो 3 और इसका लिखो 2 तो answer 5 गुणे 3 15 और 4 19 तो answer आएगा इसका 19 by 5 अभी एक दो question और कराऊंगा तो आपको trick क्लियर हो जाएगा इस तरीके की question की validity के लिए मैं आपको एक चीज बता देता हूँ कि जैसे यह रिखे यहाँ पर जो value लिखे हुई है 3 10 3 equal to 3 तो यह value आपको यहाँ पर मिलेगी 3 और यह जो value होगी आपको दोनों अब 10 3 equals to 5 है तो क्या हो जाएगा देखे 4 में cos का divide करेंगे तो 4 और यह बन जाएगा cos sign upon cos 10 तो 4 into 5 प्लस इसका क्या आएगा 3 आएगा ओके इसके बाद देखे यह वाला term 5 किसमे मैं चुरा इसमें तो इसका 5 लिख दो और इसका 7 लिख दो तो cos में sin का divide करेंगे तो उपर आजाएगा 4 4 जा 16 प्लस इसके बाद आपके पास यह आएगा 5 आएगा ओके यह आपके पास इधर पर कुछ नहीं 4 यहाँ जाएगा 4 और यहाँ जाएगा 3 तो answer कितना आएगा 21 upon 7 मतलब answer आगया कितना इसका 3 clear चलिए अगला question देखिए sin square 5 plus sin square 10 plus sin square 15 up to up to sin square 90 आपको value दी गई है तो देखिए यदि इसको मैं pair करता हूँ तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक इसके पहले क्या आएगा sin square 85 sin square 85 तो यहाँ से लेकर के 85 तक total कितने terms होंगे आपके 5 की table 85 times 17 term होंगे तो 17 term जो है यह जो है 17 term है तो 17 term क्या produce होगा देखो यह मतलब हर तम अपने आप में 1 by 2 का weight होगा क्यों क्यों देगा 1 by 2 का weight क्योंकि sin square 5 और sin square 85 1 हो जाएगा तो मतलब 2 term का weight 1 है तो एक term का weight 1 by 2 तो 17 term का weight होगा 17 by 2 और plus sin square 90 कितना होता 1 तो answer आएगा 19 and half तो यह इसकी trick है ओके चली देखिए अगला question जैसे sin square 3 plus sin square 6 plus up to up to sin square 87 अब देखिए 3 की जोड़ी बनेगी किसके साथ बनेगी 87 के साथ तो sin square theta plus sin square 87 है जो कि sin square theta plus cos square theta 1 हो जाएगा और total यहाँ पर कितने term आएगे तो 3 से सुरूआ 87 पर खताम हुआ मतलब 87 3 की table में कितने बार जाएगा 29 बार जाएगा मतलब total 29 term है अब हर 2 term मिलकर के कितना weight दे रहे है 1 मतलब हर टर्म का weight कितना है 1 by 2 तो total term कितने है 29 तो 29 term का weight कितना हुआ 29 by 2 तो कितना जल्दी short trick है देखिए इस से जल्दी से आगया answer चलिए देखिए इस question को करते हैं चलिए देखिए इस question को कैसे करते है तो इसका best तरीका है यगर 10 a into b equal to 1 है तो पहले trick याद कर लो कि a plus b equal to हुआ करता है 90 trick है अब कैसे बनती है इसको 1 के नीचे quad को ले जाओगे तो बन जाएगा 1 upon 10 जो है quad बन जाएगा और फिर उसको करके आपके पास आ जाएगा a plus b equal to 90 तो यहाँ पे 2 theta plus 3 theta एक प्लस था equal to कितना 90 मतला 5 theta equals to कितना हो गया 90 तो theta equals to कितने डिगरी हो गया 18 डिगरी ओके तो theta equals to 18 डिगरी है अब यदी इसको हम लिखना चाहें तो हम कैसे लिखेंगे इसको देख ठीके equals to 18 डिगरी है तो sin की power n जो भी है यहने की sin 18 यह theta 18 है और 5 का multiply तो कितना होगा 18, 5 जा 90 sin 90 की power n और cos 90 की power n तो यह तो हो गया 1 की power n याने 1 और answer 0 तो answer आएगा कितना 1 ओके देखे sin square alpha plus sin square beta की value 1 है तो आप से बोला गया है कि sin alpha plus beta और caught alpha plus beta 1 कभाःगा अब देखें sin square alpha और यह sin square beta जो है 1 कभःगा तो अगर यह 1 देने की सर्थ होती इसकी इसकी 1 देने की क्या शर्थ हुआ करती है alpha plus beta equals to 90 यह हुआ करती है इसके 1 देने की शर्थ, ओके, अगर sin और cos में होते, दोनों सेम होते, that time alpha equal to beta, and sin sin में है, तो alpha plus beta equal to 90, तो answer क्या होगा, sin 90 की value 1, and cot 90 यहने कितना 0, तो answer कितना आएगा 1, very simple. ओके देखिया, अगला question, अगर आपके पास given है, sin alpha plus cos alpha equal to 2, तो आपको निकाल नहीं है, sin q alpha plus cos q alpha की value, आप देखिए, sin alpha cos q alpha 2 कब होगा, जब यह होगा 1, और यह होगा 1, तो sin alpha की value 1 कब होती ही, 90 degree, मतलब यह alpha यहाँ पे 90 degree है, तो sin q alpha 90 का, क्योग होगा, sin 90 क्योग होगा, यह भी 1, तो answer कितना आएगा, 2, मतलब कोई भी power कर दोगे, तो इसका answer 2 ही आएगा, और इसकी value cos alpha कितना हो जाएगा, देखिए, आपके पास, cos alpha कितना हो जाएगा, 0 हो जाएगा, और cot q, cot की power alpha, n alpha equal to 0, तो आंसर इकोल्स टू कितना जीरो, ओके, यह हो गया आंसर, नोट करिए, ऐसे कोशन में ट्रिक के लिए ठीट एकोल टू जीरो पूट करें,